जय माता दी प्रिय वृषभ राशि, एक जून महीने की पहली तारीख आप लोगों के लिए कैसे संयोग, योग और ग्रहों की चाल लेकर आई है और शनिदेव के दिन शनि की कृपा से किस प्रकार होगा भाग्योदय, तमाम जानकारी जानेंगे हम इस वीडियो में, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए वृषभ दैनिक राशिफल के लिए। रोज की तरह शुरुआत करेंगे दैनिक पंचांग से। तो जून महीने की पहले दिन एक जून दिन शनिवार है, शनिदेव को समर्पित ये दिन। मंगल ग्रह जो है मेष राशि में गोचर करेंगे इस दिन। साथ ही चंद्रमा देवगुरु बृहस्पति की राशि मीन में संचरण करेंगे। ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की दसवीं तिथि और इस दिन प्रीति योग बनेगा, आयुष आयुष्मान योग बनेगा, उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र का शुभ संयोग बना रहेगा, जिससे इस दिन का महत्व बढ़ गया है। साथ ही बन रहे इन शुभ योगों का फायदा वृषभ राशि के जातकों को कुछ इस प्रकार मिलना शुरू होगा। वृषभ राशि के लोग अच्छा प्रदर्शन करके नाम कमाएंगे, मित्रों के साथ संबंधों में घनिष्ठता बढ़ेगी, कुंडली में शनि ग्रह की स्थिति मजबूत होगी और शनि देव का आशीर्वाद भी मिलेगा, जिससे सभी परेशानियां अड़चने खत्म हो जाएंगी। आइए जानते हैं कि एक जून की दिनचर्या किन किन रूपों में आपके लिए सौभाग्यशाली साबित हो सकती है। इस दिन आपका भाग्य नब्बे प्रतिशत साथ देगा, आपका लकी कलर ग्रे कलर और ब्लू रहने वाला है। एक जून का दिन वृषभ राशि वालों के लिए धन में वृद्धि लेकर आने वाला है, यानी धन बहुत सारा आपको मिलने वाला है। वृषभ राशि वाले धन कमाने के प्रति आपकी जागरूकता बढ़ेगी, आपकी मेहनत रंग लेकर आएगी, जिससे आपको धन मिलेगा। आपकी मेहनत के ही कारण आपको धन मिलेगा। शनिदेव के शुभ प्रभाव से भी आप अपनी जिम्मेदारियों को सफलतापूर्वक निभाएंगे और आप में आत्मविश्वास और ऊर्जा भी शनिदेव के आशीर्वाद से बनी हुई नजर आ रही है, जिसकी वजह से आप इस दिन धन सम्मान दोनों ही प्राप्त कर पाएंगे। अगर कोई वाद विवाद आपको काफी समय से परेशान कर रहा था तो उससे भी आपको राहत मिलती हुई नजर आ रही है। कुछ लोगों को तो विदेश विदेशों से तगड़ा लाभ होता हुआ नजर आ रहा है। विदेश यात्रा जाने का मौका मिल सकता है, या ऑनलाइन बिजनेस करते हैं या फिर विदेश बिजनेस करते हैं। वैवाहिक जीवन काफी शानदार है, लव लाइफ शानदार दिखाई दे रही है, स्वास्थ्य भी बहुत अच्छा है। मंगल ग्रह के शुभ प्रभाव से धन वृद्धि, कारोबार बुलंदियों पर होने वाला जून के महीने में। इस दिन को और बेहतरीन बनाने के लिए सभी वृषभ राशि के जातकों को शनि देव से मुक्ति के लिए शनिवार को पीपल के वृक्ष में चहुमुखी आटे का दीपक जलाना चाहिए और वहां पर बैठकर शनि चालीसा या शनि मंत्र और एक बारी हनुमान चालीसा का पाठ करके दोनों देव से प्रार्थना करनी चाहिए अपनी सुख शांति की।